धारावी के जुना मस्जिद के यहां धारावी वासियों की एक सभा हुई जिसमें सांसद वर्सा गायकवाड और राजुगोड से मौझुद थे इस सभा में लोगों ने उन्हें बताया कि कैसे उन्हें डराया धमकाया जारा है सर्वे के नाम पर और किस तरह उनके साथ कायद दर्ज की है इस बारे में उन्होंने ये भी घोशना की कि महाविकासा घाडी की सरकार आने पर पात्र अपात्र का जियार रत कर दिया जाएगा यह जियार देश के सविधान और जहमूरियत के खिलाफ है यह जियार जो अभी दिखाया इनोंने इस जियार को पहले याते हमारा गवर्मेंट इजियार को रद्द करने का ताम करेंगा किसी महुत नहीं हमारे अधिकार को रोपने का लोगों की मंजी के लिए सरकार बनी है सरकार की मंजी के लोग चलेंगे मैं बनाने वाला है कि अधानी बनाने वाला है कि गौबे दूर में ने वाला है यहां पर जमूर्यत है, लोगों को हां कहने का भी आधिकार है, लोगों को ना कहने का भी आधिकार है. दराने के लिए उनने जियार डाला है, दरना है कि नहीं दरना है, हमें पताता है करना है. अगर कोई मुझे कहता है कि वर्शागाय पड़ तुम यह करो दी तो तुम्हें यह करेंगे, तो मैं कौनकी में मौल ही करो दी, जो जमूर्यत को है, जो लोगों को पसंद है, जो वर्शागाय पड़ सच में समझती उसमें कड़ा रहे हैं. ऐसा हुकुम शाही इस देश में नहीं चलेगा, यह हुकुम शाही है, कि आपको डराने का काम चल रहे हैं. दर्ये मत किसी से, यह आपका हम के आपका घर कोई आपसे नहीं चीन पाएगा, मैं यह आपसे कहना था. किसी का बाप राज बाप का राज नहीं है, यहाँ पे सभीदान का राज है, यहाँ पे हर किसी को घर मिलना चाहिए, और उसके लिए हम लड़ने वाले लड़के रहेंगा, घर दिना के रहेंगे.